दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन में भी यहाँ पे कहीं भी volte का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके भी airtel sim में, जी हाँ दोस्तों airtel sim में volte का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो तीन तरीके बताऊंगा, हंड्रेड परसेंट आपका यहाँ पे डेफिनेटली volte का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपके जियो सिम में नहीं आ रहा है तो उस पर वीडियो मैंने पहले ही बना रखा है, चैनल पे जाके देख लीजिए या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे फ़ोन में भी volte का ऑप्शन कहीं भी नहीं आ रहा है। तो लाइव आपके सामने मैं सेटिंग करूंगा। जी हाँ दोस्तों, सेटिंग करने के बाद देख सकते हैं मेरे फ़ोन में यहाँ पे volte का ऑप्शन आ जाएगा। लेकिन उससे पहले कुछ जानकारी मैं आपको दे देना चाहता हूँ। जैसे मान लीजिए volte होता क्या है, तो दोस्तों इसका मतलब है वॉइस ओवर एल टी ई। इसका मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए पहले क्या होता था, पहले आप कॉलिंग करते थे किसी को या फिर वीडियो कॉल करते थे तो बहुत ज़्यादा लैग होता था, क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं आती थी। लेकिन यहाँ पे volte की वजह से यहाँ पे वॉइस में या फिर वीडियो कॉल में दोनों में क्वालिटी बहुत ही बढ़िया परफेक्ट आती है। तो इसीलिए volte लाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है। तो अब बात करते हैं कि ये volte का ऑप्शन आएगा कैसे। सबसे पहला कंडीशन कि आपका फ़ोन यहाँ पे फोर जी होना चाहिए और सिम भी फोर जी होना चाहिए। उसके बाद जैसे मान लीजिए आपके फ़ोन में दो दो सिम लगा हुआ है तो आपको ध्यान में रखना है कि आपका दोनों सिम कार्ड यानी दोनों सिम स्लॉट फोर जी को सपोर्ट करता है या फिर नहीं। अगर आपके स्लॉट में यानी आपके फ़ोन में जैसे मान लीजिए दो सिम लगता है, लेकिन आपके मोबाइल में एक ही स्लॉट में फोर जी सपोर्टेड है और एक में थ्री जी सपोर्टेड है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, इसीलिए इसमें नहीं आ सकता। इसमें अगर लाना है तो आपको अपने फर्स्ट वाले स्लॉट में जिस भी सिम में आपको यहाँ पे volte का ऑप्शन लाना है उसको फर्स्ट वाले स्लॉट में रखना है। ध्यान दीजिए, जो भी बातें बता रहा हूँ ध्यान से आप सुनिए। या और अगर आपके दोनों सिम कार्ड यानी दोनों स्लॉट में फोर जी सपोर्टेड है, अगर आपका जो भी ब्रांड है मोबाइल का एक बार जाके ऑनलाइन चेक कर लीजिए, या फिर आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं, मैं उसका बता दूंगा कि उसमें दोनों सिम कार्ड मतलब फोर जी सपोर्टेड है या फिर नहीं। या फिर आप भी अपने मोबाइल का मॉडल नंबर डाल के गूगल पे या फिर अमेजोन पे उस फ़ोन का चेक कर लीजिए फीचर कि दोनों स्लॉट में फोर जी सपोर्टेड है या नहीं। तो चलिए मैं आपको बता रहा हूँ, अगर सपोर्टेड है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं सपोर्टेड है तो दोबारा सुन लीजिए, नहीं सपोर्टेड है तो जिस भी सिम कार्ड में, जैसे एयरटेल जियो में जिस भी सिम कार्ड में आपको volte का ऑप्शन लाना है उसको पहले स्लॉट में रखना है। जी हाँ दोस्तों, पहले नंबर पे रखना है। तो चलिए आपने सारा डिटेल जान लिया, तो चलिए अब लाइव आपके सामने यहाँ पे volte का ऑप्शन ला के दिखाता हूँ। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे SIM card and mobile network पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको जिस भी सिम में लाना है, मुझे यहाँ पे एयरटेल में लाना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको डाटा भी ऑन करके रखना है। उसके बाद जो भी सिम कार्ड में आपका volte का ऑप्शन नहीं आ रहा है, जियो का मैंने पहले ही बता दिया, तो एयरटेल का बता रहा हूँ, तो एयरटेल पे आपको क्लिक करना है। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप एयरटेल पे क्लिक करेंगे, पहला तरीका तो ये है, नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं यूज वोल्टी, यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है, इसको आपको ऑन करना है। देख सकते हैं मैं यहाँ पे नेटवर्क पूरा थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं अभी volte नहीं आ रहा है। जैसे ही मैं इसे ऑन करूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे volte का ऑप्शन मेरे फ़ोन में आ जाएगा। देख सकते हैं लाइव आपके सामने यहाँ पे volte का ऑप्शन आ रहा है, आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। मैं इसे बंद करूँगा, देख सकते हैं मैंने बंद कर दिया तो volte का ऑप्शन चला गया। अब मैं इसे जैसे ही ऑन करूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं volte का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। ये देख सकते हैं volte का ऑप्शन आ गया। मैं जूम करके भी दिखा देता हूँ, ये देख सकते हैं। ये तो था दोस्तों पहला तरीका। दोस्तों अगर इस मेथड से आपके फ़ोन में volte का ऑप्शन आ रहा है तब तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन बहुत सारे फ़ोन में, लेटेस्ट फ़ोन में वाले ऑप्शन मिलने लगे हैं, लेकिन नहीं है ये वाला ऑप्शन। तो चलिए अब दूसरा तरीका बताता हूँ कि उससे कैसे ला सकते हैं। तो चलिए उसके लिए बैक पे जाना है और उसके बाद फिर से हमें उसी सिम पे क्लिक करना है जिस सिम में हमें volte लाना है। उसके बाद यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम एक ऑप्शन है, देख सकते हैं एक्सेस पॉइंट नेम, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, जिसे हम शॉर्टकट में apn भी कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो भी apn आप यूज कर रहे हैं उसको एडिट करना है, यहाँ पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको apn में कुछ भी चेंजेस नहीं करना, ध्यान रखिए आपको अपने apn में कुछ भी चेंजेस नहीं करना, बस ऊपर जाइए और एक चेंज करना है। मैं आपको लाइव दिखाता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं वेरियर का ऑप्शन है, नीचे जाएंगे तो MVNO type के ऊपर यहाँ पे वेरियर पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे अनस्पेसिफाइड को हटाना है, अनटिक करना है और LTE को टिक करना है। जी हाँ दोस्तों, पहले नंबर को अनटिक करना है, यानी जो भी नंबर पे किसी पे भी टिक है उसको हटाना है, बस आपको LTE को यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों ओके पे जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे अपने apn setting को सेव कर लेना। हो सकता है आपके फ़ोन में यहाँ पे सेव करने का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे मेरे में मोर पे क्लिक करता हूँ तो सेव करने का ऑप्शन आ रहा है, तो आप सेव कर दीजिए। उसके बाद आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कीजिए, यानी स्विच ऑफ करके ऑन कीजिए, आपके फ़ोन में डेफिनेटली यहाँ पे volte का ऑप्शन आ जाएगा। फिर भी अगर बाई चांस एक परसेंट लोगों के फ़ोन में नहीं आता है तो चलिए अब तीसरा तरीका बताता हूँ, इससे डेफिनेटली आपका आ जाएगा। तीसरा तरीका भी यही है दोस्तों, आपको यहाँ पे जो भी सिम कार्ड पे, जो भी सिम में यहाँ पे volte का ऑप्शन लाना है उस पर जाना है। उसके बाद यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम यानी apn पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा रीसेट का। जी हाँ दोस्तों, आपको अपने apn को रीसेट करना है। जी हाँ दोस्तों, हो सकता है आपको यहाँ पे डिफ़ॉल्ट apn setting का ऑप्शन आ रहा हो या फिर कुछ और आ रहा हो। मेरे फ़ोन में यहाँ पे रीसेट का आ रहा है तो हमें यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे देख सकते हैं reset default apn setting completed, यानी हमारे सिम कार्ड के साथ जो apn आता है वो वाला apn setting अभी मेरे फ़ोन में हो चुका है सेट। तो अब आपको फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, यानी स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना है। उसके बाद डेफिनेटली आपके फ़ोन में volte का ऑप्शन आ जाएगा। फिर भी दोस्तों कोई भी डाउट है तो कमेंट जरूर कीजिए, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।